Hi friends, welcome to Sadaf crispy cooking zone. आज मैं बनाऊंगी chane ki ghugni. घुंग मेरे वहाँ तो इसे घुगनी बोलते हैं, आपके वहाँ क्या बोलते हैं ये मुझे कमेंट करके ज़रूर बताइएगा। तो आज मैं घुगनी बनाऊंगी, जिसके लिए मैंने 500 ग्राम चने ले लिए हैं। उन्हें मैं भिगा दूंगी। सारी रात पानी में भिगाना है, दो से तीन बार धुलना है। जब तक चने भीग रहे हैं तब तक अगर आप मेरे चैनल पर नए हैं तो प्लीज़ मेरे चैनल को सब्सक्राइब कीजिए और बगल में एक छोटी सी घंटी है उसे प्रेस कीजिए ताकि मेरे चैनल की सारी नोटिफिकेशन आपको मिले, वो भी बिल्कुल फ्री में। तो रात भर भीगने के बाद चने बहुत अच्छे से सोख हो चुके हैं, भीग चुके हैं। अब मैं किसी स्ट्रेनर से स्ट्रेनर में छान लूँगी। ये देखिए, मैंने एक डलिया जो होती है उसमें मैंने छान लिया है ताकि चने के जो वाटर हैं वो अलग हो जाए। और मैंने प्रेशर कुकर में चने डाल दिए हैं। चने 250 ग्राम मैंने लिए हुए हैं। मैंने थोड़े कम क्वांटिटी में बनाए हैं, आप उससे ज़्यादा भी क्वांटिटी में बना सकते हैं। और साथ ही साथ मैंने एक बड़ी साइज़ की fine chopped की हुई प्याज इसमें ऐड कर दिया है। साथ ही साथ एक छोटी साइज़ का टमाटर और तीन हरी मिर्चियों को भी मैंने रफली चॉप कर लिया है, वो भी मैंने इसमें ऐड कर दिया है। और इसके साथ ही साथ इसमें सॉल्ट टू टेस्ट ऐड कीजिए। नमक डालने के बाद इसमें वन थर्टी एस पी मिर्चा पाउडर ऐड कीजिए। साथ ही साथ इसमें वन थर्टी एस पी गरम मसाले ऐड कीजिए। मेरा घर का बना हुआ है, आप कोई से भी मसाले यहाँ यूज़ कर सकते हो। वन थर्टी एस पी haldi powder, one thirty S P coriander powder यानी धनिया पाउडर डालकर इन्हें अच्छे से मिक्स मिक्स कर लीजिए। मिक्स करने के बाद छोटे कप से वन कप ऑफ वाटर का इसमें ऐड कर दीजिए और इन्हें भी प्रॉपरली मिक्स कर लीजिए। साथ ही साथ कोई सा भी कुकिंग ऑयल आप इसमें दो चम्मच, छोटे चम्मच इसमें ऐड कर दीजिए। बहुत ज़्यादा नहीं, क्योंकि ये झटपट बनने वाले चने हैं, बहुत जल्दी बनकर तैयार होते हैं और टेस्ट में एकदम परफेक्ट होते हैं। बस इन्हें प्रॉपरली मिक्स करने के बाद इसका ढक्कन लगा दीजिए। लीड लगाने के बाद फ्लेम हाई कर दीजिए। एक प्रेशर आने का वेट कीजिए, फिर फ्लेम को लो कर दीजिए। फिर 20 मिनट बाद गैस बंद कर दीजिए। 15 से 20 मिनट के बाद गैस बंद होने के बाद जब कुकर ठंडा हो जाएगा तब उसे खोल लीजिएगा।
ये देख सकते हैं आप। अगर इसमें बहुत सारे वाटर हो तो आप फ्लेम हाई करके ढक्कन हटाकर वाटर ड्राई कर लीजिएगा, चलाना बिल्कुल नहीं है। और मैंने जितने पानी डाले थे बहुत ज़्यादा नहीं थे, पर मैं इन्हें थोड़ी देर रोस्ट ज़रूर करूँगी क्योंकि रोस्ट करने से, भूनने से ही इसमें बहुत अच्छा taste आता है। तो गैस ऑन मैंने कर दिया है। अब मैं इसमें डालूँगी हरी धनिया कटी हुई, आप अपने मर्ज़ी के अकॉर्डिंग इसमें यूज़ कर सकते हो। मैंने थोड़ा कम डाला है, आप थोड़ा ज़्यादा भी इसमें ऐड कर सकते हो। धनिया आप फर्स्ट टाइम जब कुकर बंद कर रहे हो तब भी आप इसमें ऐड कर सकते हो। फ्रेंड्स, एक बार आप ये झटपट बनने वाले चने ज़रूर बनाइएगा, मैं कहती हूँ इसमें टाइम बहुत कम लगते हैं और ये बनते रहते हैं, आप दूसरे साइड काम करते भी रहो, बहुत ईज़िली बन जाते हैं। आप देख सकते हो वाटर बिल्कुल ड्राई हो चुके हैं। अब मैं इन्हें दिखाती हूँ, ये देखिए अच्छे से कुक भी हो चुके हैं, चने बहुत अच्छे से कुक हो चुके हैं। अब मैं गैस ऑफ कर दूँगी और इन्हें सर्व करूँगी, इसकी प्लेटिंग कर लूँगी। बहुत ही टेस्टी बनकर तैयार होते हैं। आपके वहाँ जितनी देर में कुक होते हैं सिर्फ उतनी देर चढ़ाना। मेरे वहाँ के चने थोड़े देर में गलते हैं, इसलिए मैंने इन्हें पंद्रह से बीस मिनट कुक किया था। और ऊपर से हरी धनिया से गार्निशिंग कर दीजिए और चाय के साथ, पराठे के साथ, रोटी के साथ भी इसे सर्व कर सकते हैं। अगर मेरी रेसिपी ये पसंद आए तो प्लीज़ मेरे चैनल को like, comment, share and subscribe करना मत भूलिए। फिर से मिलती हूँ। Bye bye and thank you.